बारिश शुरू होती ही सबकी डिमांड पकौड़े के लिए हो जाती है, लेकिन हमें लगता है कि ऐसा कुछ बनाया जाए जो हेल्दी हो, टेस्टी हो और साथ ही लंच का काम भी चल जाए। तो ऐसी ही आज मैं आपके साथ राजस्थान की बहुत ही फेमस थाली दाल बाटी चूरमा और लहसुन की चटनी की शेयर करने वाली हूँ, जिसके साथ हम बनाएंगे पंचमेल दाल, जिस पर मैंने तुअर की दाल, मूंग की दाल, साथ ही चने की दाल और ये है धुली हुई उड़द की दाल और मूंग की छिलके वाली दाल। इसी के साथ मैंने छिलके वाली उड़द की दाल भी ली थी। क्वांटिटी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, मैंने तुअर दाल की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा रखी है। इस पर डाल के हमने पानी से दो से तीन बार अच्छे से धो लेते हैं, जब तक इस पर अच्छे से साफ पानी नहीं निकल आता। देखिए अच्छे से दाल को मैंने वॉश कर लिया है। इधर मैंने एक कुकर लिया है, कुकर पर हम सारी दाल को डाल देते हैं। इसके साथ हम इस पर पानी डालेंगे, पाँच से छः गुना डालेंगे, क्योंकि जो उड़द की दाल डाली है ना वो थोड़े पानी सोख करती है। हल्दी पाउडर साथ ही जाएगा, टेस्ट के अनुसार नमक और एक पिंच हींग जरूर डालिएगा। चार कलियां लहसुन की ऐसे ही डाल देंगे। दो चम्मच के करीब घी डालते हैं, इससे फन के बाहर नहीं आती और टेस्ट अच्छा आता है। और हाई फ्लेम पर हम इस पर एक सीटी और स्लो फ्लेम पर दो सीटी ले लेंगे। दाल इतने में परफेक्ट कुक हो जाती है। तो चलिए देखिए कुकर में सीटी आ चुकी है। चलिए हम कुकर को बंद कर देते हैं और इसको ठंडा होने के लिए हम छोड़ देते हैं। जब तक हम बाटी बनाने के लिए आटा लगा लेते हैं, तो जिसके लिए मैंने छानकर दो कटोरी गेहूं का आटा लिया। आटा आपको थोड़ा मोटा सा लेना है, यदि आटा मोटा नहीं है तो मैं आपको आगे बताऊंगी। तो जिसके लिए आपको आटे का वन फोर्थ माने आधा कटोरी मैंने सूजी ली है, सूजी फाइन लेना है। यदि मोटी सूजी हो तो थोड़ी देर के लिए पानी पर भिगो दीजिए। सूजी डालने से आटा मोटा हो जाएगा और थोड़ा सा हम वन फोर्थ चम्मच के करीब नमक डालेंगे और वन फोर्थ चम्मच ही हम इस पर खाने वाला सोडा, इससे मैंने वन फोर्थ चम्मच से कम ही लिया है। अब इस पर आप चाहें तो ऑयल का यूज कर सकते हैं, लेकिन बाटी थोड़ी रिच बनती है तो मैंने घी को मेल्ट करके लिया है, तीन से चार चम्मच इस पर डाल देते हैं। अब घी कितना यूज करना है, कैसी इसकी बाइंडिंग होनी चाहिए, इस तरीके से हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। लेकिन जिस तरीके से आप मटरी का बनाते हैं वैसा नहीं होना चाहिए, बस हल्की सी मुट्ठी बनना चाहिए, बस ऐसा होना चाहिए। अब हम इस पर थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक डो बना लेते हैं, लेकिन डो हमें ज़्यादा सख्त नहीं बनाना है। अगर आप सख्त बनाएंगे तो जो बाटी ना हार्ड हो जाती है, अंदर से एकदम बढ़िया सॉफ्ट नहीं बनती है। तो हमें इसका पराठे जैसा डो बनाना है, पूड़ी जैसा नहीं, पराठे जैसा मैंने इसका बढ़िया से डो बना लिया। चपाती जैसा आपको गीला भी नहीं करना है। देखिए डो हमारा रेडी हो गया है। अब इस पर सूजी रखिए, इसको थोड़ा फूलने के लिए छोड़ देना है। तो मैंने इसको कवर कर दिया। कवर करके हम इसको पाँच से दस मिनट के लिए छोड़ देते हैं। कुकर का भी प्रेशर निकल चुका है। दाल देखिए एकदम परफेक्ट कुक हुई है, लेकिन थोड़ी कंसिस्टेंसी है जिसको हम आगे मेंटेन करेंगे। इसको अभी हम साइड पर ऐसे ही छोड़ देते हैं। गैस पर हमने एक कढ़ाई रखी, इस पर हम डालेंगे तीन से चार स्पून के करीब घी। आप प्रॉपर ऑयल का यूज कर सकते हैं। मैंने थोड़ा सा ऑयल भी लिया, इसको गर्म होने के लिए छोड़ दिया। इधर चलिए हम फ्रिज से कुछ सामान निकाल लेते हैं जो कि हमें ज़रूरत होगी।
तो मैंने टमाटर वगैरह फ्रिज से निकाल लिया है। तो जिसके लिए मैंने एक बड़े साइज़ का टमाटर लिया है और साथ ही एक प्याज, एक इंच अदरक का टुकड़ा, दो हरी मिर्ची और कुछ हरा धनिया। प्याज को हम एकदम फाइनली चॉप कर लेते हैं क्योंकि फाइन चॉप की हुई अच्छी लगती है। साथ ही टमाटर को भी मैंने फाइन चॉप कर लिया है। हरी मिर्ची को भी हमने फाइन चॉप कर लिया है। यदि बच्चे नहीं खाते तो आप हरी मिर्ची को स्किप कर सकते हैं, लेकिन टेस्ट थोड़ा बढ़िया आता है।
हरी धनिया इसको भी मैंने एकदम फाइन चॉप किया, साथ ही अदरक को मैंने ग्रेट कर लिया है। सारी चॉपिंग हो गई है, इसको भी हम साइड पर रख देते हैं। इधर जो हमारा ऑयल है ना वो भी गर्म हो चुका है। एक चम्मच के करीब जीरा और थोड़ा सा हम इस पर हींग डाल देते हैं। इसको थोड़ा सा तड़का लेते हैं, फूटने देते हैं। अब हम इस पर डाल देंगे अदरक, हरी मिर्ची और साथ ही प्याज को।
पाँच से छह फ्रेश करी पत्ता लिया है, टेस्ट अच्छा आएगा। और दो सूखी लाल मिर्ची। गैस का फ्लेम हम मीडियम कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पर इसको हम बढ़िया से फ्राई कर लेते हैं लाइट गोल्डन होने तक। बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना है, कलर बहुत ज़्यादा चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। देखिए प्याज फ्राई हो चुकी है, इसका परफेक्ट टेक्सचर आ चुका है। वन फोर्थ चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच कसूरी मेथी, थोड़ा सा गरम मसाला डाल के फ्राई किया। टमाटर को डाल दिया है। टमाटर को मसाले के साथ हम थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं, अच्छे से मिल जाना चाहिए। देखिए अच्छे से टमाटर मिक्स हो गया, टमाटर हमारा जल्दी कुक हो जाए तो हम इसको कवर कर देते हैं एक मिनट के लिए। एक मिनट बाद आप देखेंगे कि टमाटर हमारा कुक हो चुका है, ऑयल ऊपर सेपरेट होने लगा है, एकदम परफेक्ट मसाला बना है। और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। टमाटर के जो मोटे टुकड़े हैं ना, आप इस तरीके से मैश कर दीजिए। देखिए अच्छे से मसाला रेडी हो गया है। बॉईल की हुई दाल लेते हैं, सारी हम डाल देते हैं। कंसिस्टेंसी मेंटेन करने के लिए हमने थोड़ा सा गर्म पानी डाला है एक कप के करीब। इसको अच्छे से हम मिक्स कर देते हैं, एक बॉईल आने देते हैं। देखिए गरम दाल थी तो जल्दी से दाल पर बॉईल आ गया है। देखिए कितनी एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। थोड़ा सा हम इस समय हरा धनिया डाल देते हैं और थोड़ा सा हम दाल को पका लेते हैं पाँच से छः मिनट के लिए, जिससे दाल हमारी अच्छे से पक जाती है। बहुत ही बढ़िया इसका टेक्सचर एकदम कंसिस्टेंसी परफेक्ट मेंटेन होती है। गैस को बंद करने के बाद थोड़ा सा हरा धनिया और आधे का नींबू का जूस लिया है। गैस बंद करने के बाद ही डालना है, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। एक बार आप ज़रूर ट्राई करिएगा। देखिए बहुत ही मज़ेदार ये पंचमेल हमारी बाटी के साथ खाई जाने वाली दाल बनकर रेडी हो गई है। तो चलिए इसको एक बाउल पर हम सर्व कर देते हैं। आप इसे बाटी के अलावा कैसे भी इंजॉय कर सकते हैं। साइड पर रख देते हैं। आज हम जो बाटी है ना डायरेक्ट कढ़ाई पर बनाएंगे, बहुत ही डिफरेंट तरीका है। कोई जाली वगैरह रख दीजिए, यदि ये नहीं है तो आप दूध की जाली का यूज कर सकते हैं। इसको बंद करके हम इसको पाँच मिनट के लिए फ्री हीट होने के लिए छोड़ देते हैं। इधर आटा भी फूल गया है। एक बार आटे को हम थोड़ा सा मसल लेते हैं।
जिस तरीके के हम पराठे के पेड़े बनाते हैं ना, रोटी से थोड़े बड़े बनाना है, इस तरीके से हमें इसके पेड़े बनाना है। तो आप साइज अपने हिसाब से बड़ा छोटा कर सकते हैं। और अब आपको एक पेड़ा लेना है, हाथों से आप इस तरीके से रोल करिए, थोड़ा सा आप ऐसे ही फैला लीजिए हाथों से। अंदर से बाटी हमारी काफ़ी फूली एकदम सॉफ्ट बने तो थोड़ा सा मैंने घी लगाया, फिर से हम चारों तरफ से पकड़ के इसको बंद कर देते हैं।
और लोई जैसा हम इसको फिर से रोल कर लेते हैं। चिकना करने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा क्रैक रहेंगे तो इससे बाटी बहुत ही बढ़िया सिकती। देखिए इस तरीके से हमें बना लेना है। अब मैं एक और बताती हूँ, फिर से मैंने इस तरीके से रोल करके थोड़ा सा फैलाया, अंदर हमने थोड़ा सा घी लगाया, फिर से हम चारों तरफ से पकड़ के इसको बंद कर देते हैं। इससे बाटी हमारी बहुत ही बढ़िया फूलती है और बहुत ही खस्ता बनती है। फिर से रोल कर दिया है फ्रेंड। इसी तरीके से हमें अपनी सारी बाटी ना बना के तैयार कर लेना है। देखिए सारी बाटी मेरी ऐसी ही बनकर तैयार हो गई है। और चलिए इसको अभी हम ऐसे ही साइड पर छोड़ देते हैं। इधर जो हमारा जो तन्दूर है ना वो भी अच्छे से गर्म हो चुका है, तो सावधानी से उठाइएगा, काफी गर्म है। इस तरीके से हम रख देते हैं। मैंने सेंटर पर पहले इसलिए रखी क्योंकि स्टैंड मेरा खिसक रहा था। इस तरीके से बाटी है ना एकदम परफेक्ट कुक होती है, नमक वगैरह कुछ डालने की जरूरत नहीं है। देखिए सारी बाटी सेट कर दी।
दो मिनट के लिए हाई फ्लेम रखेंगे। इसके बाद हम गैस के फ्लेम को स्लो कर देंगे और पाँच मिनट बाद देखिए बाटी हमारी अच्छे से सिकने लगी है, काफ़ी क्रैक आ गए हैं। ये इंडिकेशन है कि बाटी हमारी अच्छे से फूल रही है। इसको हम टर्न कर देते हैं, सावधानी से पलटिएगा। भी मेरे को तो आइडिया है, मेरा भी हाथ थोड़ा सा जल गया था। सारी बाटी मैंने डायरेक्शन चेंज कर दी। फिर से हम इसको कवर कर देते हैं, पाँच मिनट के लिए और सेकने देते हैं। पाँच मिनट बाद आप देखेंगे कि बाटी इस साइड से भी सिक गई है। इसी तरीके से हमें अलटते पलटते बाटी को सेक लेना है। बाटी इतने सिकने में पंद्रह से सोलह मिनट लगेगा। और देखिए मैंने पलटते हुए बाटी को अच्छे से सेक लिया। कितना अच्छा हमारा बाटी का कलर आया है। कोई ये ना देख के कहीं कह सकता है कि ये हमने कढ़ाई पर बनाई है बिना किसी तन्दूर के। इस तरीके से जो बाटी सिकती जाए उसको हम प्लेट पर निकालते जाएंगे। देखिए कढ़ाई भी हमारी नहीं जलती और साफ भी हो जाती। देखिए बाटी हमारी सारी सिक चुकी है, मैं आपको दिखाती हूँ कितने अच्छे से बाटी हमारी कुक हुई है। और देखिए बहुत ही खस्ता करारी ये बाटी बनी, अंदर से काफ़ी सॉफ्ट है। तो चलिए इनको घी लगाने के लिए मैं तरीका बताती हूँ। इसके लिए मैंने इसको साइड पर कर लिया, एक बाउल पर घी लिया, बाटी को लेना है, थोड़ा सा हम इस तरीके से हाथों से ऐसे क्रैक लेते हैं और हम डायरेक्ट घी पर डाल देते हैं और इसको अलटते पलटते बढ़िया से घी को पीने देते हैं। आप चाहें तो थोड़ी देर इसको घी पर ही छोड़ सकते हैं। इस तरीके से मैंने इसको घी लगा लिया है। इसको एक प्लेट पर हम रखते जाएंगे। एक और बताती हूँ, फिर से बाटी लेना है, थोड़ा सा हम इस तरीके से प्रेस करेंगे, थोड़ा सा क्रैक आ जाएंगे, इससे घी अंदर तक चला जाता है और काफ़ी पोली बनी हुई है अंदर से, बहुत ही बढ़िया ये बाटी हमारी बनी है। सारी बाटियों पर हमने ऐसे ही घी लगाकर रेडी कर लिया है। देखिए बहुत ही मज़ेदार ये बाटी हमारी बनी है बिना किसी स्टैंड और तन्दूर के। चलिए अब चूरमा बनाते हैं। इसमें से मैंने चार बाटी एक प्लेट पर ले ली है। तो पहले जो चूरमा बनाया जाता था ट्रेडिशनल तरीके से, बस ऐसे ही हाथ से क्रश करके बनाया जाता था, लेकिन इसमें थोड़ा समय लगता है, टाइम टेकिंग रेसिपी है, तो जिसके लिए मैंने बस मोटा मोटा तोड़ लिया है। तो चलिए इस प्लेट को लेते हैं। हमने मिक्सी का छोटा वाला जार लिया है, इस पर हम सारी ऐड कर देते हैं
और जार को बंद करके हमें पल्स मोड पर बस एक से दो बार करेंगे तो देखिए ये हमारा पिसकर रेडी हो गया। और मैं आपको इसका टेक्सचर दिखाऊं कि सेम ऐसा हुआ जैसा कि आप हाथ से करते थे, एकदम फाइन नहीं। उसी जार पर मैंने तीन से चार चम्मच के करीब चीनी ली है, दो इलायची ली है, बस छिलके के साथ डालेंगे। दो से तीन चम्मच सूखा नारियल लिए थे, आपके पास बूरा है तो बाद में यूज कर सकते हैं। जार को हम बंद कर देते हैं और इसे भी हम अच्छे से पीस लेते हैं। और ये देखिए इसको भी मैंने पीस लिया है। देखिए नारियल है, इलायची, ये सारी चीज़ें अच्छे से पिस गई हैं और काफ़ी समय भी हमारा बच गया है। और इसे भी हम इस पर जो बनाया हुआ था ना उस पर डाल देते हैं। और अब हम इस पर कुछ ड्राई फ्रूट डालेंगे, आप अपनी इच्छा से डाल सकते हैं। ड्राई फ्रूट आप चाहें तो थोड़ा फ्राई करके डाल सकते हैं। और इसी के साथ मैंने दो से तीन चम्मच घी डाला था, जो कि मेरी क्लिप मिस हो गई। अच्छे से मिक्स कर दिया, ड्राई फ्रूट के साथ मैंने डेकोरेट कर दिया। बहुत ही मज़ेदार ये हमारा राजस्थानी स्टाइल चूरमा भी बनकर रेडी। चलिए थाली लगा देते हैं। ये मज़ेदार हमारी दाल बहुत ही अच्छी बनी थी, साथ ही ये चूरमा, इसी के साथ सैलड और ये लहसुन की चटनी। वीडियो लंबा हो जाता है इसलिए मैं अलग से सेपरेट वीडियो इसका दूंगी। और साथ ही ये खस्ता मज़ेदार सी बाटी। फ्रेंड एक बार आप मेरे तरीके से इस दाल बाटी को ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही टेस्टी और ज़बरदस्त बनती है। आप इसे बिल्कुल फटाफट बना सकते हैं। जब आपका कुछ अच्छा खाने का मन हो तो आप इस खस्ता बाटी को बनाइए। बरसात के सीज़न में तो मज़ा आ जाता है। पकौड़े से छोड़ के कुछ हटके हेल्दी आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। बच्चे बड़े सभी को बेहद पसंद आती है। अगर आप कुछ बातों का ध्यान रखेंगे तो आपकी बाटी भी बहुत ही एकदम परफेक्ट खस्ता बनेगी, जो मैंने आपको टिप्स एंड ट्रिक बताई। हो फ्रेंड्स, यदि आपको आज की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।